दोस्तों, अगर आपने अभी तक यूपी टीजीटी और यूपी पीजीटी के नए विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन नहीं किया है तो ये वीडियो आपकी बहुत अधिक सहायता करेगा। आप यहाँ पर बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त करेंगे और आवेदन से पहले ये जानकारियाँ आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। जो लोग 2020 में आवेदन कर चुके थे, यानी कि इसके पहले का जो विज्ञापन जारी हुआ था जो निरस्त हो गया, तो उसमें जो लोग आवेदन कर चुके थे उनके लिए भी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्हें यहाँ पर मैं बताऊँगा कि किस प्रकार से जो उन्होंने फ़ीस जमा की थी उस फीस को इस विज्ञापन में कैसे एडजस्ट समायोजित करेंगे। तो U P S C S S B dot O R G ये वेबसाइट है ऑफिशियल। इस वेबसाइट पर आपको जो है विज्ञप्ति मिल जाएगी, यानी कि आपको जो है टीजीटी और पीजीटी का नया विज्ञापन मिल जाएगा और ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक मिल जाएगा। हालांकि ये लिंक मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और इसके बाद जो महत्वपूर्ण तारीखें हैं वो आप जान लीजिए। 16 मार्च से लेकर 11 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन करके अगर आप फॉर्म कंप्लीट कर लेंगे तो आप फ़ायदे में रहेंगे। फ़ायदे में क्यों? क्योंकि इसके बाद जो तारीखें हैं उसमें कुछ दिक्कत रहेगी। हालांकि फ़ीस आप 13 अप्रैल तक और जो पूरा फार्म है उसे आप 15 अप्रैल तक कंप्लीट कर सकते हैं। तो वेट मत करिए, कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको, अभी कर लीजिए, बेटर रहेगा। बेटर इसलिए रहेगा कि अगर कोई त्रुटि हो जाएगी अभी तो उसमें आप संशोधन कर पाएंगे, और अगर आप लास्ट डेज में करते हैं आवेदन, कोई त्रुटि आपसे हो जाती है तो संशोधन नहीं कर पाएंगे। हालांकि संशोधन करने का कोई प्रावधान यहाँ पर नहीं है, लेकिन एक तरीका है जिसके माध्यम से आप संशोधन कर पाएंगे। तो वो तरीका क्या है वो भी मैं बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले तो कुछ बहुत ही यहाँ पर पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट जो कि आपको पता होना चाहिए। ये सारे पॉइंट्स मैंने जो विज्ञापन जारी हुआ है उसी में से निकाले हैं ताकि आप बहुत ही संक्षेप में और कम समय में समझ सकें कि पूरे विज्ञापन का सार क्या है। तो एक विषय में केवल एक ही आवेदन आपको करना है। एक से अधिक आवेदन करेंगे तो अंतिम आवेदन मान्य होगा और पहले वाले सारे निरस्त हो जाएंगे। हालांकि एक से अधिक विषयों में मान लेते हैं कि अगर कोई बीएससी किया है फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ से, तो वो मैथ और साइंस दोनों के लिए एलिजिबल है, तो वो दोनों में आवेदन कर सकता है। ठीक है, तो एक से अधिक आवेदन आप अलग अलग विषयों में कर पाएंगे। इसके लिए आपको अलग अलग आवेदन करने होंगे, एक आवेदन में एक बार और एक विषय में सिर्फ एक। ठीक है, मान लेते हैं आपने गणित में एक बार आवेदन कर दिया, दोबारा आवेदन करेंगे तो लास्ट टाइम जो आवेदन आपने किया है वो मान्य होगा, आपके जो पहले वाला किया था वो निरस्त हो जाएगा। और चयन जो होगा ये लिखित परीक्षा के माध्यम से होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। ये बहुत अच्छी बात है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। हाँ, और एक बात और भी कि अपीयरिंग अगर आपका है तो आपको जो परमिशन नहीं है, आपको आप आवेदन नहीं कर सकते। आरक्षण मिलेगा सिर्फ यूपी के निवासियों को, ये भी ध्यान देना आपको। अगर अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आपको सामान्य कैटेगरी के छात्रों से फाइट करना होगा। EWS को 10% का Reservation दिया जा रहा है, ये पहली बार है, लेकिन शर्त वही है कि आप यूपी के निवासी हों। ऑनलाइन आवेदन ही केवल करना है आपको, प्रतिलिपि आयोग को नहीं भेजनी, यानी कि हार्ड कॉपी आपको नहीं भेजनी है। आवेदन का प्रिंट आउट रखिएगा, ये आगे चल के आपके काम जरूर आएगा।
संशोधन आप नहीं कर पाएंगे। संशोधन करना चाहते हैं तो आपको फिर से आवेदन करना होगा और जो अंतिम आवेदन होगा वो मान्य हो जाएगा, उसके पहले का आवेदन अपने आप पूरा कैंसिल हो जाएगा। तो संशोधन का यही एक तरीका होगा। तो मान के चलिए संशोधन नहीं करना है, दोबारा जब आप करेंगे आवेदन तो आपको पूरी प्रक्रिया से गुजरना होगा, फीस वगैरह आपकी जो होगी फिर से जमा होगी। तो इस प्रकार से आप एक आपको एक पूरा ही नया फॉर्म भरना होगा और जो फॉर्म ने भरा था उसमें कोई इम्प्रूवमेंट आप नहीं कर पाएंगे। शुल्क जनरल और ओबीसी की सात सौ पचास रुपये, ध्यान दीजिएगा। एससी और EWS को साढ़े चार सौ रुपये, एसटी को ढाई सौ रुपये और अदर जो कैटेगरीज हैं उनके लिए फीस अलग अलग है, देख लीजिएगा विज्ञापन आप लोग। लिखित परीक्षा में एक ही परीक्षा होगी, एक पेपर होगा और पाँच सौ की परीक्षा होगी। कुल एक सौ पच्चीस प्रश्नों को आपको हल करना होगा। सभी प्रश्न यहाँ पर कंपलसरी होंगे, सभी प्रश्न आपके विषय से संबंधित होंगे। जो तदर्थ शिक्षक है उनका अधिकतम वेटेज तीस अंक का होगा, प्रतिवर्ष डेढ़ अंक का वेटेज उनको दिया जाएगा। ध्यान दीजिएगा कि पुरुष अभ्यर्थी केवल पुरुष वर्ग में ही आवेदन कर सकते हैं, लेकिन महिला अभ्यर्थी बालक और बालिका दोनों वर्गों के लिए पात्र हैं। लेकिन आवेदन पत्र में वांछित किसी एक वर्ग में का ही, मतलब महिलाएं जो हैं वो पुरुष वर्ग महिला वर्ग दोनों में आवेदन कर सकती हैं, लेकिन एक में ही कर पाएंगी। जैसे मान लेते हैं अगर आप हिंदी से आवेदन कर रही हैं तो हिंदी पुरुष वर्ग, बालक वर्ग या बालिका वर्ग में आवेदन करिए, दोनों में नहीं कर सकते आप, ठीक है। और अगर पुरुष है तो आप केवल बालक वर्ग में ही आवेदन कर पाएंगे। किसी एक विषय में एक समय में केवल एक ही वर्ग में आवेदन मान्य होगा। प्रत्येक विषय और वर्ग के लिए मात्र एक आवेदन मान्य होगा। यदि किसी त्रुटि के कारण एक से अधिक आवेदन किए जाते हैं तो अंतिम आवेदन मान्य होगा, शेष निरस्त हो जाएंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, गलती करेंगे तो यही तरीका होगा। ऐसे अभ्यर्थी जो शारीरिक रूप से विकलांग होने का दावा करते हैं उन्हें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उनके पास आवेदन के साथ प्रस्तुत प्रमाण पत्र कार्मिक विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा निर्धारित प्रारूप पर उपलब्ध हो, यानी कि आवेदन से पहले आपके पास ये सर्टिफिकेट होना चाहिए। EWS है तब भी आपको जो है ये सर्टिफिकेट आवेदन से पहले बना हुआ होना चाहिए। और अगर आप अब केंद्र या राज्य सरकार की सेवा में सेवारत हैं तो अपने सेवा योजक से अनापत्ति प्रमाण पत्र प्राप्त कर लें, जिसे मांगे जाने पर चयन बोर्ड को प्रस्तुत करना होगा। प्रारंभ में अनापत्ति प्रमाण पत्र आवश्यक नहीं है, परंतु इस आधार पर विलंब से प्राप्त आवेदन पत्रों को कालबाधित माना जाएगा। तो मतलब यहाँ पर यह है कि NOC की जरूरत आपको आवेदन के समय नहीं होगी, लेकिन जब इंटरव्यू होगा तो उस समय इसकी जरूरत आपको पड़ेगी, ठीक है। आवेदन कैसे करना है तो आप क्लिक here to apply पर आप क्लिक करेंगे और जब आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो उसके बाद फिर आपकी जो वेबसाइट है ये ओपन हो जाएगी। तो वेबसाइट मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो रही है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आवेदन करते समय यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको ऊपर टीजीटी नीचे पीजीटी का विज्ञापन दिखाई देगा, सभी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिखाई देंगे। एडवर्टीजमेंट को भी आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद कोई दिक्कत होगी तो ईमेल आईडी नीचे दी गई है, इस पर आप ईमेल कर सकते हैं। अप्लाई पर मान लेते हैं अगर आपको टीजीटी में अप्लाई करना है तो अप्लाई पर आप क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे जो भी विषय होगा पूरे सभी सब्जेक्ट यहाँ पर खुल के आ जाएंगे और जिस भी विषय में आपको आवेदन करना है उस विषय को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मान लेते हैं हिंदी में आपको अप्लाई करना है तो रजिस्ट्रेशन पर आकर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने से पहले यहाँ पर सारे इंस्ट्रक्शंस दिखाई देंगे, इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि आवेदन करने से पूर्व विज्ञापन का भलीभांति अध्ययन कर लें, आश्वस्त हो लें कि जिस विषय या पद के लिए आवेदन कर रहे हैं इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 2021 के अधीन बनाई गई नियमावली के अध्याय दो के विनियम विनियम एक में विनिर्दिष्ट, यानी कि आपकी जो एलिजिबिलिटी है एलिजिबिलिटी है उसको चेक कर लेना है। एज तो आपकी इक्कीस से साठ के बीच में होनी चाहिए, एज की कोई बाध्यता नहीं है यहाँ पर। और पंजीकरण प्रारंभ करने से पूर्व सुनिश्चित कर लें कि कुछ विवरण आपके पास उपलब्ध हों, लाइक एज एक वास्तविक ईमेल आईडी जो वर्किंग में हो। ज़्यादातर आप एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते होंगे तो उसमें जो ईमेल ईमेल आईडी होती है उसको आप दे सकते हैं और ये आपके लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद रहेगा। इसके बाद फिर मोबाइल नंबर वर्किंग में रखना है इसको कम से कम अगले दो साल तक, ठीक है, क्योंकि आगे की सूचनाएं सभी आपको इसी मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पर मिलेंगी। हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और सभी अनिवार्य योग्यताओं के शैक्षणिक बोर्ड, उत्तीर्ण वर्ष, अनुक्रमांक, प्राप्तांक, पूर्णांक, ग्रेड। अगर ग्रेड सिस्टम है तो प्राप्तांक से प्रतिशत में बदलने का फार्मूला भी रख लीजिएगा, उसको प्रतिशत में बदल लीजिएगा। उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो ऐसी दशा में यूपी का डोमिसाइल भी आपके पास होना चाहिए, उसका क्रमांक जारी करने की तिथि और जारीकर्ता का नाम भी आपको देना होगा। ओबीसी हैं, एससी हैं या फिर एसटी हैं तो भी आपको ये सर्टिफिकेट पहले से होने चाहिए। EWS कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं तो आपको जो है प्रमाण पत्र का क्रमांक जारी करने की तिथि और जारी करने वाले प्राधिकारी का नाम आपको, मतलब कि सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। दिव्यांग हो या फिर कोई भी हो, अगर आप स्पोर्टमैन थे तो वो भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तदर्थ शिक्षक हैं तो उसके बारे में इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। एक बात और भी कि अंतिम रूप से आवेदन सबमिट किए जाने के उपरांत आवेदन में प्रविष्टित किसी भी सूचना में अभ्यर्थी या चयन बोर्ड या कोई भी स्तर से संशोधन नहीं किया जा सकेगा, ना ही इस संबंध में कोई प्रत्यावेदन होगा। तो बहुत ही ध्यान से आपको फॉर्म भरना है। नीचे ये ऑफ बटन है, इसको आप क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा, मतलब अब आपका जो ये आवेदन है वो एक्टिव हो गया है, अब आप आवेदन कर सकते हैं। आई एक्शन पर आकर आपको क्लिक करना है और उसके बाद अगर आपने उत्तर प्रदेश UPTGT 2020 या यूपीपीजीटी में अगर आप आवेदन कर रहे हैं, 2020 में अगर आपने आवेदन किया था तो यहाँ पर आपको यस पर आकर क्लिक कर देना है।
जब आप यहाँ पर क्लिक, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ योर अर्लियर यानी कि उस समय जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला था वो डाल देना है और ये वेरिफिकेशन कोड है, इसको डाल के प्रोसीड बटन पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्या होगा कि रजिस्ट्रेशन आपको मिल जाएगा। फिर उसी के साथ सारे जो है ये फॉर्म आप कंप्लीट करेंगे तो आपकी जो फीस थी वो बच जाएगी, यानी कि फ़ीस जो पुरानी फीस थी वो ये इस नए फॉर्म में एडजस्ट हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। आगे मैं अगले वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि पूरे फॉर्म को आप कैसे कंप्लीटली भर सकते हैं। तो आवेदन करने से पहले ये सारी जानकारी आपके लिए बहुत ही काम की रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।